दोस्तों हमारे कुलचे कितने चमक मार रहे हैं दोस्तों और कैसे हमारे बिल्कुल bakery style में कुलचे बने हैं दोस्तों और बेकरी की तरह हमने आपको बनाना सिखाया भी है दोस्तों।
दोस्तों ध्यान रहे इसके बीच में सटाना नहीं है दोस्तों, चिपकाना नहीं है, ऐसे गैप होना चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों कुलचे का मैदा दोस्तों हम नरम ही रहा जाता रखते हैं बेकरी में दोस्तों, और आपने भी नरम ही रखना है दोस्तों कुलचे का मैदा।
तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, क्या हाल चाल है आपके? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे नए वीडियो में। और दोस्तों आज हम आपको सिखाने वाले हैं कि आप घर पर bakery style में बिल्कुल बेकरी की तरह सॉफ्ट, मुलायम और टेस्टी कुलचा घर पर कैसे बना सकते हैं दोस्तों। बिल्कुल bakery style में आपको सिखाएंगे, बिल्कुल बेकरी की तरह। तो चलिए दोस्तों आज की recipe चालू करते हैं।
तो दोस्तों हमें अपने कुलचे बनाने के लिए दोस्तों हमें पहले पानी लेना है दोस्तों, और ये पानी है साठ ग्राम दोस्तों। तो दोस्तों हमने साठ ग्राम पानी डाल लिया है दोस्तों, और उसके बाद हमें डालना है ईस्ट। ये ईस्ट दोस्तों दो ग्राम है। और दोस्तों इसमें फिर हमें डालना है दस ग्राम शुगर दोस्तों, चीनी। और फिर दोस्तों हम इसे घोल लेते हैं। तो दोस्तों हमने इसमें डाला था साठ ग्राम पानी और दो ग्राम ईस्ट दोस्तों और दस ग्राम चीनी। बंद कर। तो दोस्तों उसके बाद हमें दोस्तों इसमें डालना है नमक। एक ग्राम के आसपास नमक होना चाहिए दोस्तों, एक ग्राम। ये देख लीजिए हमने इतना नमक लिया है दोस्तों। ये टेबल स्पून है दोस्तों, और इससे आपने सिर्फ एक ग्राम नमक ही डालना है दोस्तों, इतना नमक बस। और दोस्तों नमक डालने के बाद इसे हमसे फिर से घोल लेना है दोस्तों। तो दोस्तों उसके बाद हमें इसी में डाल देना है। तो दोस्तों उसके बाद हमें 25 ग्राम रिफाइंड इसी में डाल देना है दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों हमें मैदा डालना है। ये 100 ग्राम मैदा है दोस्तों। आप जितने recipe को डबल कर लीजिएगा आप, और उसके हिसाब से आप जितनी क्वांटिटी में बना सक-, बनाना चाहते हो बना सकते हो आप। फिर इसे दोस्तों हम मिक्स कर लेते हैं। तो दोस्तों मिक्स करने के बाद दोस्तों आपका मैदा इस तरीके से हो जाएगा, हल्का नरम रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों कुलचे का मैदा दोस्तों हम नरम ही रहा जाता रखते हैं बेकरी में दोस्तों, और आपने भी नरम ही रखना है दोस्तों कुलचे का मैदा, क्योंकि ताकि उसको बढ़ाने में, चौड़ा करने में आसानी रहे दोस्तों। तो आपने इसे इसी तरीके से गूंदते रहना है तीन से चार मिनट तक दोस्तों। इस तरीके से आपने इसे गूंदते रहना। हम इसे टेबल पे नहीं निकालेंगे दोस्तों, क्योंकि ये नरम होता है दोस्तों। आपने इसके अंदर ही आपने इस तरीके से आपने फेंटते रहना है इसको, बस इस तरीके से आपने फेंटना है, इस तरीके से इसके अंदर ही आपने हाथ से।
तो दोस्तों तीन से चार मिनट गूंदने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, एक दूसरा बोल लेना है दोस्तों और इस बोल में हमें रिफाइंड लगा लेना है दोस्तों इस तरीके से चारों तरफ ऐसे। और उसके बाद दोस्तों हमें अपना, हमने जो दोस्तों अपना डो तैयार किया है उस डो को दोस्तों हम इसमें निकाल लेते हैं इस तरीके से। हमने अपने डो को इसमें रख लेना है दोस्तों, अपने कुलचे के मैदे को। तो दोस्तों हमने अपने डो को पूरा निकाल लिए हैं दोस्तों हम। और उसके बाद आपको हाथ में तेल लगा लेना है दोस्तों ताकि अपना डो चिपके ना हाथ में। इसके बाद दोस्तों इसे इस तरीके से अपने गोल करके दोस्तों ऐसे करके और उसके बाद दोस्तों इसमें रख देना है ऐसे। उसके बाद आपको इस तरह से रख के और उसके बाद दोस्तों आपने इसे ढक देना है। ज़्यादा नहीं दोस्तों, इसे आप सिर्फ दस मिनट तक ढकिएगा दोस्तों। दस मिनट तक हम इसे छोड़ देते हैं ढककर। तो दोस्तों दस मिनट हो चुके हैं और दोस्तों आपने अब इसे, तो दोस्तों दस मिनट के बाद हमने खोला है और दोस्तों अब इसे हमें दोबारा नहीं गूंदना है दोस्तों, बस हमें इसे ऐसे निकालना है इस तरीके से। पहले आपने दोस्तों हाथ में रिफाइंड लगा लेना है ताकि ये चिपके ना ये। उसके बाद दोस्तों आपने इसे निकाल लेना है। उसके बाद इसके पीस कर लेने हैं इस तरीके से एक साइज़ के दोस्तों। हम इसी प्लेट पे रख लेते हैं दोस्तों रिफाइंड लगाकर इस तरीके से। आपने एक साइज़ के कर लेने हैं दोस्तों पेड़े। तो दोस्तों हमने एक साइज़ के गोल कर लिए हैं दोस्तों पेड़े। उसके बाद दोस्तों हमें इसे ट्रे में रख देना है इस तरीके से दोस्तों, इस तरीके से। उसके बाद रख के हमें इसे पाँच मिनट के लिए, पाँच मिनट के बाद हमें इसे चौड़ाई करनी है दोस्तों ऐसे ही। तो दोस्तों पाँच मिनट हो चुके हमारे पेड़े को रखे और उसके बाद दोस्तों आपने इसके ऊपर पानी लगाना है दोस्तों, तेल नहीं लगाना है। पानी लगा के आपने इसे दबाना है दोस्तों। पानी लगाने से, दबाने से दोस्तों ये होता है, जो हम इसके ऊपर मेथी लगाएंगे वो अच्छी तरीके से इसके ऊपर हमारी मेथी चिपक जाएगी दोस्तों और हमारे कुलचे के ऊपर दोस्तों कलर अच्छा आएगा, इसलिए हम पानी लगा रहे हैं दोस्तों। इस तरीके से आपने दबा देना है दोस्तों। इस तरीके से आपने हाथ से ऐसे ऐसे करके पानी लगा लगा के इस तरीके से आपने कर लेने हैं ऐसे। दोस्तों ध्यान रहे इसके बीच में सटाना नहीं है दोस्तों, चिपकाना नहीं है, ऐसे गैप होना चाहिए दोस्तों।
और अब दोस्तों इसके ऊपर हम मेथी डाल लेते हैं। ये दोस्तों हमने कस्तूरी मेथी ली है दोस्तों, इसके ऊपर अब हम छिड़क देते हैं इस तरीके से। इस तरीके से आपने कस्तूरी मेथी डाल देनी है दोस्तों। अगर आपको मेथी पसंद है तो आप मेथी डाल सकते हो, जवाइन भी डाल सकते हो आप ऊपर से। उसके बाद हल्का हल्का हाथ मार देना ऊपर से आपको दोस्तों इस तरीके से, ताकि जो है मेथी हमारी इसमें चिपक जाए और पकने के बाद मेथी जो है उजड़े ना दोस्तों, इस तरीके से ऐसे। तो दोस्तों अपने कुलचे को हम तैयार होने के लिए दोस्तों हम ओवन में रख देते हैं। इसमें हवा नहीं लगेगी दोस्तों और कुलचा हमारा जल्दी से तैयार हो जाएगा दोस्तों। तो हम कुलचे अपने ओवन ओवन दोस्तों हमारा बंद है और इस ओवन में हम कुलचे को डाल दिए हैं। तैयार होने के बाद हम इसे पकाएंगे दोस्तों, तैयार हो जाएगा फिर हम पकाएंगे। तो दोस्तों हमारे कुलचे एकदम तैयार हो चुके हैं पकने के लिए दोस्तों। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से आपके कुलचे फूल जाएंगे, फिर आपने दोस्तों पकाना है। तो दोस्तों हमारे ओवन का टेम्परेचर पूरा हो चुका है दोस्तों, और हमने अपने ओवन का टेम्परेचर 240 रखा है दोस्तों, और राडे हमने दोस्तों दोनों चालू करके रखी हुई है। और अब हम दोस्तों अपना कुलचा डाल देते हैं इसमें। और टाइम हमने दोस्तों 20 मिनट का लगा दिया है। और अब हम दोस्तों अपने कुलचे पकने देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों हमारे ओवन में हमारे कुलचे कितने अच्छी तरीके से फूले हुए हैं दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों हमारे कुलचे पक चुके हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों हमारे कुलचे। तो दोस्तों जब तक हमारे कुलचे पक रहे हैं दोस्तों तब तक आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है दोस्तों, अगर हमारी recipe आपको थोड़ी सी भी अच्छी लग रही है दोस्तों, आपके काम हमारी वीडियो आ रही है दोस्तों, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए दोस्तों, क्योंकि हम बहुत मेहनत कर रहे हैं दोस्तों आपके लिए। तो प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए, हमें कमेंट कीजिए कि हमारी recipe आपको कैसी लग रही है दोस्तों, और वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर करिए दोस्तों के साथ दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमसे जुड़ जाइए। तो ये देखिए दोस्तों हमारे कुलचे पक चुके हैं दोस्तों। ये दोस्तों कुलचे हमने हल्के लाल कर रखे हैं दोस्तों, क्योंकि चिट्टे कुलचे थोड़ा कच्चे रह जाते हैं दोस्तों, इस करके हमने थोड़ा ऊपर से कलर दे दिया है दोस्तों, ताकि कुलचा अच्छा लगे देखने में दोस्तों और कच्चा ना रहे अंदर से। तो पकने के तुरंत बाद ही दोस्तों आपने ठंडा नहीं होने देना, उससे पहले ही आपने या तो इसके ऊपर घी लगा देना, देसी घी या फिर रिफाइंड या फिर तेल, कुछ भी लगा सकते हो, पर हम दोस्तों इसमें बटर लगा रहे हैं अमूल का, अमूल का दोस्तों ऐसे लगा देना है ताकि हमारा कुलचा मुलायम भी हो जाए और हमारे कुलचे में शाइनिंग भी आ जाए दोस्तों।
इस तरीके से आपने लगा लेना है।
तो ये देखिए दोस्तों हमारे कुलचे बनकर और ठंडे भी हो गए हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों हमारे कुलचे कितने चमक मार रहे हैं दोस्तों और कैसे हमारे बिल्कुल बेकरी स्टाइल में कुलचे बने हैं दोस्तों और बेकरी की तरह हमने आपको बनाना सिखाया भी है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों हमारे कुलचे कितने सॉफ्ट हैं और मुलायम दोस्तों। ये देखिए दोस्तों आप इसी तरीके से जैसे हमने आपको recipe बताई है उसी तरीके से आप कुलचे घर पर बनाइए दोस्तों। ये देखिए कितने अच्छे कुलचे हैं दोस्तों। ये देखिए बिल्कुल जैसे जैसे बेकरी में हमें कुलचे मिलते हैं दोस्तों, बिल्कुल उसी तरीके से हमने आपको बताया है दोस्तों। बिल्कुल टेस्टी कुलचे हैं दोस्तों। आप आप इसी तरीके से दोस्तों आप घर पर बनाइए। ये देखिए दोस्तों कुलचे कितने अच्छे हैं दोस्तों कुलचे हमारे। आप इसी तरीके से आप घर पर कुलचे बनाइए दोस्तों, बिल्कुल सॉफ्ट कुलचे हैं ये देखिए दोस्तों।